नमस्कार, Cnews Bharat में आप सभी का स्वागत है। खबर बिहार से है, जहां बिहार के दरभंगा में राज्य के दूसरे एम्स अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान की आधारशिला रखी। इस ऐतिहासिक अवसर पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राज्यपाल और अन्य गणमान्य अतिथि भी मौजूद थे। प्रधानमंत्री ने सभा को संबोधित करते हुए स्वास्थ्य क्षेत्र में सुधार की दिशा में सरकार के प्रयासों का जिक्र किया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, हमारे देश की सबसे बड़ी आबादी गरीब और मध्यम वर्ग की है और बीमारी भी इन्हीं वर्गों को सबसे अधिक प्रभावित करती है। इलाज की लागत भी काफी अधिक होती है। हमारी सरकार का फोकस स्वास्थ्य पर है और हम इसे सस्ता और सुलभ बनाने की दिशा में कार्य कर रहे हैं। उन्होंने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सराहना करते हुए कहा कि जब से नीतीश कुमार ने स्वास्थ्य क्षेत्र में सुधार का काम शुरू किया है, तब से बिहार इस क्षेत्र में तेजी से विकास हुआ है। मोदी ने यह भी बताया कि बिहार में जल्द ही एक बड़ा आंखों का अस्पताल भी स्थापित किया जाएगा, जिसका निर्माण प्रक्रिया में है। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी ने मेडिकल शिक्षा के क्षेत्र में भी बड़ी घोषणाएं की। उन्होंने बताया, पहले डॉक्टर बनने के लिए अंग्रेजी जानना जरूरी था, लेकिन हमारी सरकार ने फैसला लिया कि अब गरीब और मध्यम वर्ग के बच्चे अपनी मातृभाषा में पढ़कर डॉक्टर और इंजीनियर बन सकते हैं। उन्होंने कहा कि इस कदम को कर्पूरी ठाकुर की सबसे बड़ी श्रद्धांजलि माना जाएगा, जो हमेशा शिक्षा के क्षेत्र में समानता का सपना देखते थे। इसके अलावा मोदी ने मेडिकल कॉलेजों में सीटों की संख्या को दोगुना करने की जानकारी दी और आने वाले पांच सालों में पिछहत्तर हजार नई सीटें जोड़ने का वादा किया। उन्होंने ये भी घोषणा की कि अब हिंदी और अन्य भारतीय भाषाओं में भी मेडिकल की पढ़ाई का विकल्प दिया जाएगा, ताकि गरीब, दलित, पिछड़े और आदिवासी परिवारों के बच्चे भी डॉक्टर बन सकें। पटना बिहार से CNEWS संवाददाता दीपक कुमार तिवारी की रिपोर्ट। प्रधानमंत्री मोदी के इस कदम से न केवल बिहार बल्कि पूरे देश में स्वास्थ्य सेवाओं और शिक्षा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण सुधारों का रास्ता खुलेगा। दरभंगा में एम्स का निर्माण बिहार के चिकित्सा क्षेत्र में एक नई क्रांति का प्रतीक बनकर उभरेगा और इससे गरीब और मध्यम वर्ग के लोगों को सस्ती और गुणवत्तापूर्ण चिकित्सा सेवाएं उपलब्ध हो सकेंगी। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए CNEWsbharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।